जोहार इंगी बापी आपे ट्राइब टी वीडिया नवाद दर्बार अखळाले शनामगे सेगुद्धराब तीहीं पुन गालमरा आज तीहीं जहाएं दो अधिवासी को उतनों लगी ते अधिवासी को लहांती डार से दे लगी ते आज अधिवासी को उतनों लगी ते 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 अधिवासी क अधिवासी जाते लहास तीन डहासे को लहा आ और उना लिगी ते चील कानाई कुरू मुटू हो कदाई उनाको बाबत्तिगी तेही जानवा दर्बार तीन दिपन गपलमरा कना जहां दो बाबा कार्तिक उरावख्रा तेह जहां दो उनिया जानाम दो ही लेंते हैं 29 अक्टूबर 1924 गुम्ला हनोत्रिया लिट्टी तोली अतुरे जहां रे उनी जानाम लेनाय आ जानाम काते उनी निजरा जीवी रे लेकानाय कमी का आय जहां दो बाड़ा बुन जे उनी जहां दो दिसम रे अबवा दिसम जोखन अंग्रेस तालार जोखन उनी अंग्रेस को ह जहां परिस्थीन, जहां परिस्तिती जहां हलत नाये उनी जि collaborators जहां नाम लेकानाय ऑनाया हिना दिसम भानाय कंव शटो नाकपुर राजी नांग्र मा कि में टिस्थी जहां हालत रेकाना मरा कमीय कथा जहां जDay में बाड़ा यलching कुम्ला के णाये है जर जोघ्ल मं करिकन प्रावा भाखरात को भार्ड़ तरी मियें अन्हाव नियुमित लगाना कि अरे लिगार के गुंपया को ब्रह घ्राओ खेला सीयरितु है जी अन्हें अरे के गव्याद अरे कुर्ण के अरे हिंगे अरे जान रित के गिसखें यहादू है कर्तिक उराव बाखराते जहां दो होड कुरें में चांदू बराबरी होड लेकाई तहेकाना हार उनी आधिवासी होड कुवा अधिगान एटके टोले साथे आधि लिकाना गोड़ो कमी होरा हों एमका कुवाई क्वासी कुरेगान दो जिक कार्तिक उराव जनाम सेर्कोरत जहां गोम्ला हो सत् desperately तो ये होड फ़ एनातेयों, आर इंडर प्रफा लगते surprised the जीसिरे शुप्रेटेंडेन्द कांस्रक्षोंस डिजाईनर ने कारते भार्पय में धि था ना नहीं ते सिखेएक ऌजधा न्चीब कांस्रक्षोंस डिजाईनरर में से धार्पय में धिश्फ तो चोटानाक पूर्रे आदिवासी कुवा फालोगी दिकते अडिगी चीन्त लिनाई आर आदिवासी कुवा उतना लिगिते अजा परवडिये लहालेया आर उनी 1922 रे एजिसे ओना गमी भगी कते मिद अगोन लिकाते इग दियारे नाई उनी जहां आई राजरे दहारे तडामरे आई कुरुमुटू लियार उना दहार अडिके एटके टोडे थेहकाना आर आय हो नुवा दहारे तडाम तुरीते अडि लिकाना एटके टोडे हो जांगे तरामकार उन्ही है उजिर लिया जी आदिवासिको आ, उतनो आर आदिवासिको जाते लहां ती डहार से को लहां आ, नुआ लगीते अटिगान कवडी, अटिगान पावर लगती 말द गान, और नुआ पावर न्याम लगीतती इगे, राजर रोड़ी आठ्गू लहारे बाचनायों डह अधिगान आधिवसी गताग्रेन हरको अधि लेकाना गलोई माग कान्थे नाई आर उंकुवा दुख सुग्रे आय होई सेलेदो कान्थे नाई इन तयां 1967 जहां लोगसवा बचनाव हुई लेना उना बलोगसवा बचनाव रे अधिगान भोटामेट कते उना टुठारे जीत करेनाई 1968 जखन भुदान अंदलन चलाक कान्थे ना उन अक्तोरे अधिगान आधिवसी कुआ अधासा हक्रियो कान्थे ना अर् repeat अधिवसीकुऊ ओठासा इक्रियो कान्थे कार्थिकुराउ अडिगे चीन्तो लेनाई उनक तो उनी इंद्रा गांधी साहो ज्या पाम लेनाई आर ज्या पामकते मित्रउं दभियद होले आई जे जाते आधिवसिक्वा हासा आकुठन कर आलूरेजोप मा मेंते। कर्तिकुरावा नहा कुरूमुटु इंद्रागांधी अन्यों लेते आये आर जाते आधिवसिक्वा ओठासा आलूरेजोप मा उना लगीते लेंड रिटेन एक्टे बिनावले आये राचीरे विर्शाखर्सी उनीवसिटी उनीगी उधले आये आर ट्रायवल्सब्लान हा उनीगी त्यारले आये आनुवा पर्तन होथे ते कि ने सो तालमा सर्कार और पनस्ष्रकार आधिवसिकोवा उत्नल्हक अधिगान पर्तन है अर्वयकाना नहां तीन हो आदिवसिको, 1980 रे घुटन हो, नेतार को हो, नेतार हो को दिशे रोल गिया, चिता से उनोक्तो जहां तिमें तिम स्वकारी कमी हो राको ठेकना, उना रे SC आर ST आ जहां आरेक्षन तेकना, उना मुच़ दो कांथेना, 26 जनवारी 1980 रे मुच़ दो कांथेना, आर उन अक्तों के कार्तिक उरादो, नुआ बावोत्ते ब्रोल रकाव ले आए, आर इना तेम के 1990 हबिट्टे, ST ST को आ अरेक्षन बर्टी ले आखो, आर तीन, उन मरां आधिवसिरेन अगवन, तेहें आभुको तलारे बनोई का दिया, आर जिसंबर 1981 रे संसत महबन रे याँ केंपस भित्री रेगे, अचकाई भीदर ले नाई, आर इंदर कते के उनी दिहूस ले नाई, आर इना तेहां उनी सूर या मिध होस्पिरेलर को इदिली दिया, जहारे उनी आर टिक्छ जलात तरुप दिगे, उनी इनुआ धर्ति प पर अगुआ नाई, आर शूतर शुचरी रे लेकाटिकू अपरोभ मेना काते हा, आजम के अबुन, जहां दो बाबा करती को राओ चलकाते, अयां कमी होरा एधी काते, जहां दो जहाल के अधिवसी को उतनल लगी ते अधिवसी को लाहं तीडार से दिली गी तेह नी अधि जितकर कते हो आई ने लेया जे नितोँ बांग जहानल काते है पावर है विव अगोल प्यावाद के जहां नवाको कमी होरा रहे लहाद लगे ते मिटे मारांकता नवा आ कना जे नयुक्ष अबस्कार मैं नमस्कार समय सब्सक्राइब जोहार सजे कच्चक योर से जी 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 सर मैं गीता सरी मैं से जाना चाहूंगा जैसे हमारे बाबा कार्टी कुराओं जी जी इस तरह के उन्होंने आदिवासियों के विकास के लिए उन्होंने सोचे थे क्या उनके विकास के बारे में उन्होंने बहुत सारी ऐसे चु के लिए स्वयोग मिल रही आदिवासियों को देखिए सबसे पहले तो जब वो विदेश से वापस लोटे है चीसी उन्होंने आइस डेप्टी चीफ इंजिनियर ये डिजाइन पो जब उन्होंने किया था उसी वक्ट जब वो अगल वगल के जब गाउं में जब उन्होंने रहामिल करना शुरू किया था तो उन्होंने देखा था कि आदिवासी समाज के लोग अपने गौरवशाली इतिहास जो हम लोग सब लोग जानते हैं कि किस तरह के कभी विदेशी ताकतों के सामने में हमारे अपने मान समान का समझाता नहीं किया हमारे पूरवजों ने उस सबसे पहले तो उन्होंने उन्होंने पढ़ा विवस्था को पुनर जागरत किया ताकि एक सिस्टम जो है हमारा जो अपना स्वशासन का वो तुबारा से लागू हो और वो आज भी चल रहा है हमारे लोग उसको मान रहे हैं आजकल इसकी मानिता है और साती सात उनका जो गाओं छोटे से किसान परिवार से उनका संबन था और उन्होंने बहुत संगर्श करके ये सारी डिग्रिया विदेशों में हासिल की थी वहाँ पर भी अपना लोहा बनवाया था तो सिक्षा पर उनका विशेश जोर था और मगर वो सिक्षा वेज होने के बावजूद भी इ उन्होंने एक किसान के बेटे होने के नातें उन्होंने फरीकल्चर उनिवर्सथी के स्थापना करोई और और सबी लोग जानते हैं कि कृशी प्रधान देश है और हमारा राज्य भी कृशी प्रधान ही है और तो हमारे किसानों को अनत टक्नीक का जो साइंटेस्ट ये सोच उन्होंने रखी थी और वो चाहते थे कि हमारे जो अपने बच्चे हैं उनका अपना पढ़ाई पर फोकस रहे और वो पढ़ाई के जरिये ही समाज जो है उन्नती के रास्ते पर आगे बढ़ सकता है और जैसे कि खुद भी उन्होंने इतना कुछ संगर्श करके जो स 12 डिग्री हासिल की इतना मान समान हासिल किया तो उनके हमेशा दिमाग में सबसे उपर उनका समाज रहता था कि उसकी उन्नती के लिए मैं क्या कर सकता हूँ आपको अगर जानकारी के बताना चाहूंगी कि उन्नके साथ के दस्रक में जब विनोबा भावे उनके अगवाई पूरे देश भर में भूदान आंदोलन चल रहा था जिसमें हमारे अपने आदिवासियों की भी जमीन भी दान में जा रही थी तब उन्होंने ततकालिट प्रधान मंत्री इंद्रा घंदी जी को जो है ये कहा था कि आदिवासी से अगर उसकी जमीन चिन जाती है तो उसका आस्तित्व ही मिठ जाता है तो तब से वो जो आदिवासियों का भूदान रुका और साथी साथ सी एंटी एक्ट में जो एक तरवा जो है ये एक सेक्शन जोड़ा गया जिसमें भूवापसी का भी प्रावधान लाया गया जिसे लिए बहुत पुराने रोग है जो लैंड थी एक्ट के तहट उनकी जो बहुत सारी ऐसी आदिवासियों को इसमें बहुत सारी हेल्प मिले है बिलकुल बिलकुल तो वह उनको आज भी जो है जो पुराने लोग हैं उनको अपने मसीहा मांते हूं कहते हैं उन्होंने कार्तिक बाबा ने हमारी जमीन बचाई तब हम ल Development Authority की स्थापना करवाई जो उनका brain child था जिसके प्रोटोकॉल के अंतरगाथ तो चीफ मिनिस्टर ही उसके अध्यक्ष थे मगर वो आज इवन उसके पाध्यक्ष रहे और उसके जरिये वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी ऐसी योजनाए हमारे अपने छेत्र के लिए समाज के लिए ऐसे लेकी आई जो हमें अलग विवस्त था एक अलग राज्यका जो लोगों ने सबने मिलके करांटी की तो कार्तिक बावो का उनका विचार और सोच विचारी अलग था उनकी दूरदर्शिता ये थे कि ठोस रूप से हम लोग कुछ काम ऐसा करें और उन्होंने जब अब ये डिवल्लब्मेंट अथारिटी की सापना की संताल प्रग्ना चोटनाकूर डिवल्लब्मेंट अथारिटी की तो उसमें एक ऐसा बजट वो लेके आए जो कभी लाप्स नहीं होता था ये कभी ऐसा हुआ नहीं था मगर वो क्यूंकि इतने मतलब अपने तार्किक र वाते थे और उनका हो भी चाता था ईड ऑनो होता था बजट वजटे के लज लाप्स कभी नहीं होता था जो हम लोग right now घ्ळा व्ह до एपस करना करना पड़ता है वह बजट डियट अड़ी मोежде ga speak siitä हमाई देश लाप्सर नहीं परुब मेंड वहां पर ताकि जो है कार्य का इस बादन भली भाती और तरीके से और समय पे हो सके ये इस तरह की सोच थी उनकी और साथे साथ जहारकन अलग राजे का भी उनका एक वो अलग ही विचार उनके मन में था क्योंकि वो जानते थे कि हमारे लोग अभी सब चीज के लिए प्रसिक्षत नहीं है तयार नहीं है उ और उसके बाद जब लोग हमारे सिस्टम में ढ़ल जाएं और सब प्रसिक्षत हो जाएं तो फिर अलग राजे हमारा बने और इसी तरह से आप लोग और बहुत सारे उधारन भी ऐसे देखेंगे जहां पर पहले राजे फर इंजामपल आपका गवा आप देख लीजिए प तो निश्यत रूप से उनकी सोच उस तरह से ही पड़ती थी जिससे समाज का जो है सही तरीके से ठोस जो है तरीके से उसका जो है उत्थान और निर्मान के लिए वो हमेशा काम करते रहे लगातार और सिख्षाप में उनका जो था उनका एक अधुरा सपना रह गया वो चा श्रीज पर हमें पर एक और वश्रुविद्याले लीग उनिवर्सटी बने जो जैसे कि फॉरण युनिवर्सटी में हम लोग देखते हैं लीग उनिवर्सट्री क्यों की वह ऊनते थे और चाहते थे वह जानते थे बहुत ऐची तरह से कि हमारे अपने बच्चों में आदि समाज के बच्चे और जो दस प्रतिशत है वो दूसरे समाज के मेधावी और गरीब परिवार के बच्चे भी उसमें आ सके जहां पर उनको सभी इंजिनेरिंग, मेडिकल और दूसरे प्रोफेशनल जो कोर्सेज हैं उसके जो है सारी पढ़ाई उनकी मतलब स्कूली स्थर से आपके प्रोफेशनल लेवल तक हो तो इस तरह का एक वो था जिसमें ततकालिन आपके मुख्यमंत्री जो मध्यप्रदेश के थे अर्जुन सिंग जी उन्होंने उसमें बारासो एकर जमीन दे दी थी जो आज वी छट्यसगड़ का हिस्सा बनता है राइपूर का इस तरह राइपूर नहीं सौरी आपका जस्पूर का जस्पूर जिला में तो इस तरह का उनका एक सोच था जिसमें आदिवासियों को का कैसे वो सैक्षनिक रूप से उत्थान करें साथी साथ उनका अपनी संस्कृती पर भी बहुत ध्यान था संस्कृती मतलब जाते थे जी मैं इ बढ़ी खबर अभी आरी यहा थो नहीं नुत बढ़ा एकनाजे सी डिएपिन जाहां लिपन रावत जहां तो मिगरी मलांगे जहां हेलिक कर आपटर एक्स्रेंट जाहां हुए दिसमरें हो जहांतिन उन्यमन मभण खोबुष तरहुल को ट हीक निटो नियां चप्त नियांब कहना जैं सुखम झाए निखे में लगाए निया दोनिटी निखोबुषित्या परण्गों चलीय का जाए निखिट्टा छाव निलीकटर जहां पट्रिप्टर को टोन च्पड स्क्रीन रेज़ प्लें ह Highway जहांने भीपिन ढ़ावत थेकना है उन्ही रेक्टर। जहांने लेक्रेंश लेलेखक थेकना है। जिस तरह से अभी हम लोग बात जैसे बात चल रहे थी और बीच में ब्रेकिंग भी आगे थे जैसे हम लोग देख पार रहे हैं जैसे हम लोग जान पार है कि बाबा कर्तिक उराज जी ने बहुत सारी ऐसी चुनोतिय कावे सामना किया और वह आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे लक्ष थे उन्होंने पूरा के पूरा करने के बाद आदिवासियों का विकास के लिए बहुत सारी ऐसे कार्य की है जैसे के आज हमारे साथ अभी भी जुड़े हुई हैं संजे कश्चप जी मैं आपसे एक सवाल करना चाहूंगे बाबा करतिक उराज जी के जी राह प जी बच्चे हैं जो आगे बनना चाहते हैं उनको आप बहुत अच्छे स्योग करें सर इसके लिए आप क्या कहेंगे कि हमारे जो समुदाय के बच्चे हैं वो सिक्षित बनें और संगठित रहें और आगे बढ़ें और समाज को भी आगे ले जाएं तो उन्होंने आज से 40-50 साल पहले पचास से भी जादा स्कूलों की अस्थापना किये तो ये सारे चीज़ें इस दिसा में इंगित करती हैं कि हमारा विकास जो आदिवाश्यों को विकास है उस सिक्षा से संभव और जब मैंने बच्षपन से उनको जाना और देखा कि उनकी जो परतिभा है वो बहुत ही जो लोगों को प्रभावित करती हैं तो मैंने उनके एक पक्ष जो शिक्षा की जो उनके दुआरा जो शिक्षा का जो मसाल जलाये थे तो हम लोग जब पढ़ाई जब खुद सिक् बाबा के दिखाये हुए रास्ता ही कहेंगे कि जो भी हमारा जो पुस्तकाल है अभियान अभी बतमान हम लोग चला रहें कहीं न कहीं हम लोग जो है बाबा के सपनों का धारकन बनाना चाहते हैं जहां पर गरीब गुर्बे मेधावी बच्चे और ग्रामीन चेत्र के बच अपने समाज के चेत्र के बढ़ा सकता हूं जाने हैं जितने वी चात्रे हैं यह वह आगे बढ़ना चाहते हैं आप उनकी हेल्प कर रहेएं यह बहुत ही बड़ी बात है और जैसे कि हमारे बाबा कर्टी उराओंजी का भी एक सपना था कि जितने भी बच्चे हैं वो आगे बढ़े कास करके जितने दिखा जाए कि संताल पर गणा होए या जहारकन कि जितने भी आदिवासी बच्चे हैं वो अपने मुकाम पे वो आगे बढ़े और उनकी वो पूरा हो इस तरह के बहुत सारे सोच बिशार उनके थे और अभी भी हैं और बहुत सारे लोग ऐसे जिस था आप जिस्तरा उनके राह पे ही आगे पढ़ रहे हैं और इसी बहुत नाया जो है उन तक भूछा रही है आप मेडम से मैं एक सवाल मैं पूछना चाहूंगा मैम जिसे कुछ दिन पहले आपके इंटरिविव आया था आपने बताया था कि आदिवासियों की जमीने हैं क्या वो सुरक्षित है मैम अभी भी नहीं सुरक्षित तो बिल्कुल भी नहीं है अभी हम लोग देखे ये हमारे अपने समाज की एक नियती ही मैं समझूंगी क्योंकि अनंतकाल से हम लोग हमारे पुरवज ने भी हमारी जल जंगल जमीन को बचाने के लिए संगर्ष किया अपने प्राणों की आहुरती भी दी और उन्होंने अगवाई की इस तरह की बहुत बड़ी-बड़ी करांतियां की आज भी हमारे और उसके ही कारण फिर हमार अपने अभी जो बिहार था उस समय अंडिवाइड़ बिहार में आपके तीन मुख्य जो हैं यह जमीन बचाने के कानून बनाए गए गये थे 1838 में जो आपका यह विलकंसन रूल बना था कोलहान में चैबासा जो आपका इधर सराइकला करसावा वाला जो इलाका है जो कोल बिर्सा मुंडा जी के शहादत के बाद में 1908 में जो C&T Act बना था और उसके बाद फिर 1957 में आपका C&T संथार प्रगना यह Act बना था टेनेंसी Act बना था तो इस तरह के Act बने हैं हमारे हैं मगर बावजूद उसके हमारे जो है जमीन का मतलब काफी लोगों को इसके लिए स जंगर्श करना पड़ता है हमारे लोग भी बड़े भाले होते हैं और लोगों की बातों में दूसरे लोगों की बातों में आके उनको Act की जानकारी भी नहीं है कि C&T Act के तहट जो आदिवासी का गैर आदिवासी को जमीन देना भी गैर कानूनी है मगर उसके बावजूद भी आज हमारे यहां यह सिती बनी हुई है और जारकन बनने के बाद तो बिलकुल ही इसमें बहुत जबदस्त एक तरह से मैं कहूंगी कि भुचाल साया हुआ है आए दिन हम लोग देखते हैं पहले तो छोटे-छोटे जमीन का होता था आज हमारे बड़े-बड़े जो हैं कई-कई एकर जमीन के लिए भी हमारे अपने आदिवासी भाई जो हैं गरीब तो पैसे से हैं और दूसरे तरह से हैं मगर जमीन के मामले में वो काफी उनके पास रहता है तो वो दबंग लोग इंफेंटर राज्मितिक जो लोग हैं वो लोग भी इसमें अपना जो है तो हो रही है पाच्वी अनुसूची की भी और जो 1996 में जो आपका पेसा कानून मना था उस अंतरगत जो ग्रामसभा होना चाहिए कोई भी सरकारी योजना या फिर जो एक प्राइविट कंपनी भी आती है तो ग्रामसभा करके ग्रामीनों को सूचना देना है उस योजना का और उनकी सहमती लेना बहुत जरूरी है आवश्चिक है बहुत मगर यहां आए देने इस तरह का हो रहा है मैं अपनी छेतर में भी देख रही हूं दूसरे छेतर में भी सुनने में आ रहा है कि बिना ग्रामसभा करवाई ही जो है योजनाओं को उतारने की जो है उतारा जा है और इसमें घ्रामदे के साथ जुशनाओं कर्मफबा ने लेना चाहूँगी स्कावर है वो नहीं चीन सकते हैं स्कतु है जिसाहिकम retained भीकंगे अभी सबसे बड़ा खबर ये कि शी ड्य! करे बीपिएन रावांज जियु अज हमारे इस दुनिया में नहीं नहीं है जैसे कि आउ早 हमलक सुभर से operations noch से कर रहे हैं और संसे लिए बहुत बडबी असे कामें की हैं काम कर रहे भी रहे हैं अचानक जिस तरह से दुर्गटना घटी डिसका कारण से उनका आज उनका निधन हो गया है वहत ऑं बीर मुद्दा है मैं इसके बारे आपसे मैं सब्ढम्च्राइgun सुनना चाहूंगा बेस रावजी और उनका जिस तरह से हलिकॉप्टर क्रैश में जो उनका निधन हुआ है निश्यत रूप से बहुत ही दुखत घटना है और इसमें मेरे क्याल से CBI जाज भी होनी चाहिए कि एक से हलिकॉप्टर जिसमें आपके अगर सवार हैं तो ऐसी मतलब हलिकॉप्टर में जो भी टेक्निकल स्नाग रहा होगा या कुछ हुआ आखिर हुआ किस तरह से जी मैं तो इसमें CBI जाज तो होना निश्यत रूप से जरूरी है क्या कारण है ऐसा हुआ और मैं उनके परिवार के शोक संसर्थ परिवार के को मैं अपनी समेदना जाहिर करती हूँ और मैं मांग करूंगी कि उनकी यह जो दुरभटना हुई है उसकी CBI जाच को जी बिल्कुल सही मैं जिस तरह के यह घटना घटी है कि किसी ने यह सोचा भी नहीं होगा कि इस तरह की घटना घट सकती है बड़ जितने भी यह हेलिकॉप्टर के साथ कुछ खराबिया पर जो भी है इसका पीछे जो भी है इनका एक जाच निश्चीत होना चाहिए क्यों अगर मतलब अगर इस तरह कि उनके चीफ का अगर इस तरह से हो तो हम लोग क्या समझेंगे अगर कि सेना के सबसे सरवोच पद बेटने वाले अगर जो अधिकारी पजाधिकारी का अगर इस तरह से निधन हो जाता है तो अज सुरक्षा की भावना तो निश्चीत रूप स अगर इस तरह से लोगों के मन में हा जाती है तो इसमें CBI की जांच जी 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 बिलकुल मैम तो जी जी बिलकुल मैम इनका कारे काल बहुत ही अच्छा रहा था हम लोग देखते थे इनका और ये बिलकुल जो है एक अप्रत्याशित घटना घटी है ये इसके लिए मैं ही नहीं मेरे कहाँ से राष्टर की सभी लोग बहुत ही वैथित होंगे दुखी होंगे जी मैम जी जी मैम इस तरह के इस तरह की घटना जो हम लोग सुबर से देख भी रहे थे कि इनवे बहुत सारे यहां पर जिस घटना पर हम लोग को अभी सुत्रों से कभाल चलाए कि नहीं जी मैम इसमें ग्रामीन भी हमारे हताहत हुए हैं आप बुल रहे हैं तेरा लोगों के भी मौत हुई है तो अपनी संवेदना उनके परिवार के प्रति भी अपनी मैं पकट करना चाहूंगी और इश्वर मतलब उनकी आत्मा को शांती दे और उनके परिवार को शक्त करी दे प्रदान करे इस दुख सुखते ने करी जी मैं जी तो हम लोग ठीक है ये बातों की सिलसला भी जारे रहेगी अब थोड़ी से ब्रेक के बाद पर हम लोग लोटतें इसी मुद्धे पर बात करेंगे जिरो तो हम आपे दोलाते सगुंद राम तीन जाल को गलमराकना बोंजे बाबा कार्तिक उराओ जहां दो होल आदिवासी को लिगेचते अडिकान कमी हुराय कमी हिका जहां दो उनी अडि नपाई-नपाई कमी हिका जहां दो बुन नेल दरीकना जे चोटा नाखपूर है उ आदिवासी को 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 आदि तुम्हें बुता हमेंदा प्राइन दीन करते हो निया नपाई हो दिस दहार सर में आपसे एक और बात जानना चाहूंगा कि जिस तरह के बाबा करतिक और रावजी जिस तरह के माहूल चाहते थे कि उनका भी इस तरह के माहूल बने और हमारे जितने भी आदिवासी है वो आगे बढ़े और आप जिस तरह के हेल्प सबको कर रहे हैं और क्या लगता है कि और कितना development होने से हमारे जारकन हो या बिंगार हो या बंगाल हो इस तरह के areas जहां पर आदिवासी areas जो है वहां पर कितनी और development की कार होने चाहिए जो वो उन लोगों के लिए विकास का काम हो सके सर ऐसा है कि वाधुनिक समय में हम लोग अगर कोई भी चीज अच्छा चीजों की जो अगर कलपड़ा करते हैं तो वो सिक्षा के बिना अधूरी है तो हमारी सरकार भी अपना काम कर रही है कि जो मिधावी बच्चे हैं और जो सिक्षा है उसको ग्रामिन चेत्रों सुदोरू कर रही है लेकिन समाजी कस्तर से भी जो है कि परियास होना चाहिए और जो सबसे विकास की जो सबसे पहली सर्थ है वो सिक्षा ही है और बहुत सारे चेत्रों में आज भी हम लोग इसके महत्तों को जो है हमारे दूरस्त ग्रामिन चेत्र आदिवासी चेत्र के बच्चे हो परिवार हो सिक्षा के महत्त को बहुत जादा नहीं जानते हैं और किसी तरह से स्कूल पढ़ाते हैं और उसके बाद जो है बच्चे जो है बाहर चले जाते हैं पढ़ने के लिए एक स्वारी काम करने के लिए बाहर चले जाते हैं माइग्रेट हो जाते हैं या फिर बहला अगर बनाते हैं शिच्षा के माद्यम से, तो बाकी चीजें भी समाज के आसान हो जाते हैं. रहने के मतलब है कि जो हमारा संस्कृति है, सभ्यता है, हमारी परंपराएं है, उस में और विकास हो जाता है, यह दिवों शिच्षित हो जाते हैं. हमारा बहुत बड़ा भाग जो है, जो ट्राइवल्स का, वो माइग्रेट कर रहा है, बढ़ियां खेती नहीं कर पा रहे हैं, अच्छा खेती नहीं होने के वज़े से वो बड़े-बड़े कार्खानों में मजदूर के रूप में काम कर रहे हैं, बहार जा रहे हैं, तो इसको रोकना बहुत जरूरी है, हमारे जारकंड में भी जो है, बहुत सारे संभावनाये हैं, उडिशा में संभावनाये हैं, बंगाल में संभावनाये हैं, कि जो हमारे आदिवासी दूरस खेत्र के बच्चे हैं, या लोग हैं, वो सिख्षिद्वन के अपने ही छेत्र में, समाज को आगे बढ़ाने के लिए हमें सिक्षा से जोड़ना होगा अपने लोगों को इसके महत्यों को बताना होगा तभी जाकर के जो है हम अपने जो बहुमूल धरोहर है संस्कृती है जो विराशत है अपने जल जंगल जमीन है उसको भी बचा सकते हैं जी बिलकुल सही बात आपने सही बात कहीं सर जैसे कि हम लोग जान पा रहे हैं कि जितनी भी लोग है अभी सिक्षा के बिना एक अंधिकार घर के जैसे एक रूम के जैसे हैं वो एक अंधिकार रूम में भी अगर आप एक रोसनी अगर सिक्षा के एक किरन भी नजर नहीं आत पर इसकूल तो है लेकिन वहां के जो सिक्षक है वो टाइम ली नहीं पहुच रहे हैं वहां के जो बच्चे उनलोग चाहते कि हम लोग पढ़के आगे बढ़ें और उनकी जो यह सपने वो पूरा नहीं हो पा रही है इस तरह कि बहुत सारे चित्रे हम लोग देख भी पा रह है जैसे कि उनका जो विद्या है अपने बच्चे को बाटे ताकि वो बच्चे आगे बढ़े आगे बढ़के जैसे देश का नाम भी एक रोसन करें इस तरह बहुत सारी समिश्यां जो आ रही है हम लोग देख पा रहे हैं तो क्या इस समिश्या को दूर करने के लिए सबसे से आ गिया है कि जो ग्रामी दूरस्चेत्र के बच्चे कैसे अपना केरियर को सवारे कैसे वो मुकाम को हासिर करें आज आई यस बनना भी गांस के बच्चे भी चाहते कि आई एस डॉक्टर इंजिनियर जज दरोगा एस पी डिएस पी बने लेकिन क्या यह संभव है कि जो है जो भी सक्षम लोग है समाज के लोग है अगवा लोग है उनको आगे आना होगा सरकार अपना काम कर रही है हम लोगों को भी अपने समाजिक दाइत्तों का निर्वहन करना होगा रही बात है कि सिख्चा के बिना आपने सही का कि सिख्चा के बिना बच्चे जो है अं सबसे बड़ी बात मैं यह बताना चाहता हूं कि सिख्षा सिर्फ रोजी रोजगार पाने का साधनी नहीं है एक अच्छा जीवन जीने का और बहतर राष्टा चुनने का भी है आप जानते हैं कि सरकारी नौकरिया सीमित हैं तो हमारे आदिवासी वाओं को सिख्षित हो करके सिख्षित हो करके रोजी धमिता की और भी जाना चाहिए उनत क्रिशी करना चाहिए यह तभी संभा हो पाएगा जब हम अपने बच्चों को दूरत सेत्र के बच्चों को ग्रामी चेत्र के बच्चों को आदिवासी चेत्र के बच्चों को हम अच्छी सिख्षा देंगे व और वो डिशाइड कर सकते हैं कि उनके लिए क्या बहतर है आप देखते होंगे कि बहुत सारे युवासाती जो IIT किये हैं लेकिन फिर वो वापस आ करके घाओं देहातों में जो हैं लोगों की सेवा कर रहे हैं कुछ-कुछ छोटा-छोटा व्यपार कर रहे हैं और वो बतान में सफान होने का मतलब सिर्फ नौकरी कर पाना ही नहीं है बलकि आपको संतुष्टी मिलना चाहिए कि हम अच्छी सिक्षा का किस तरह से इस्तमाल कर पाते हैं तो बहुत सारे युवासाती जो है बड़े-बड़े तलासने के लिए हमें अच्छी सिक्षा की विवस्था उनके लिए करनी होगी जिसमें सिर्फ सरकार के साथ साथ हमारे वीविन समाजिक संगठनों को भी आगे आना होगा सर जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात है और जितने भी हम लोग देख पा रहे हैं कि बहुत सारी ऐसे गाओं है जो अभी तक भी उस गाओं पर इलेक्रिशिटी की बहुत सारी ऐसे प्रावलम है जो वहां पर जिस तरह की हम लोग देख पा रहे हैं कि उस गाओं में जब साम में बच्चे जब पढ़ने के लिए बैठती है या फिर वो चाहते हैं कि मैं अभी घर का काम काश कर पर इस तरह के लिए बहुत साम में जब पढ़ने बैठता हूं उससे में देखा जा रहा है कि इलेक्रिशिटी नहीं रहती है और बहुत सरी ऐसे शमिश्या से वह भी जूज रहे हैं कि वह भी चाहते हैं कि मैं आगे बढ़ू मेरा देश आगे बढ़े मेरे घर के घर के ज जादी का महाँ से मना रहे हैं लेकिन आभी भी ऐसे गाओं हैं जहां पर चोवीस घंटा विजली नहीं मिल पाती है अठारा घंटा भी नहीं मिल पा रही है जैसे कि मान के चलिए कि हमारा घंटा ही ले लिजिए जहां पर देखा जाता है कि बारा घंटा ही लाइन का उपल तो हम लोगों को जैसे समस्याय तो बहुत है जब कार्टिक बाबा एक थोटा सा गाउँ लीटा टोली गुमला का एक दूरस ग्रामिन चैसे वो समय बिजली भी नहीं थे मैं अपने युवासातियों को बोलना चाहूंगा समस्या तो है लेकिन उसमें बाबाकार्ति कुराओं वो ऐसे पसिति सरकारी विद्धाले से पढ़ करके पटना से IAC करके इंजिनियरिंग की डिग्री ले करके विदेशों से काफी डिग्रियां उन्होंने हासिल की इंकले प वहागिदारी होने चाहिए उनको सॉल्ब करने के लिए लेकिन हमारे उवाओं को कार्तिक बाबा से जरू सिक्षा लेने चाहिए एपी जे अब्धुलकलाम वो भी एक बहुत बड़े विद्वान साइंटिस्ट है उनसे भी सिक्षा लेने चाहिए वो पेपर बेशते थे और बहुत मुसीबत से पढ़ेते हैं तो हम लोगों को सबसे पहले हमारी वाओं सात्री को ऐसे जो महापुरूश है महानायक है जिन्होंने बहुत कटिन पस्तिती से समाज को एक दिशा दिखाया हमें उन्हें आदस मानना चाहिए पहला दूसरी बात है कि जो सरकार अपनी को समझें बच्चों के परतीभा को जाने और उनको आगे बढ़ाने में अपना यथा संभा सायोग दें मान लिया जाए 12 गट बिजली ही आती है हम लोग जो भी लोग है हम लोग जो सक्षम लोग है जैसे हम लोग ग्रामीन पुस्टकाले जो अस्थापना किये हैं इसके प होग सारे अभी भी गैसे घर है जहां बिजली नहीं है बच्चों के पास हमारे पुस्टकाले के जो बच्चे हैं तो उन लोगों को हम लोग जो है सामुदाइक भवन जी जी सर्थी जी नस्या कटी नम लोगों को अपना काम कर रहे हैं हम लोगों को अपना दाईत निभाना चाहिए पेबैक टू सोशाइटी बहु जरूरी है आज मैं देखता हूं कि हर समाज में आदिवासी समाज में बहु सारे जो हमारे पढ़ लिकर के लोग है अच्छे अच्छे पदो में अच्छे जगा गया हैं सरकार में परतिनिदित भी दिया है STAC को जो है लोग सभा और राज सभा विधान सभा में उनका परतिनिदित भी दिया है तो मैं उन सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा या जो हमारे समाज से जो बड़े-बड़े पढ़ों म तो मैं आफिस कतम करके एक कुस्त काले गया था, जो सीनी बगल में ही है, पैतालिस किलोस, फॉर्टी किलो मेटर से है, तो मैं वहाँ पर बच्चों आज चुकी कार्तिक बाबा के फुन नेती थी, तो वहाँ हम लोगों ने बच्चों के साथ जो है, कार्तिक बाबा की जो गा एक साथ संगटित रहना है, एक दूसरे को सिच्चित करना है, एक दूसरे को मदद करना है, और आगे बढ़ना है, तो यह परेड़ना जो कार्तिक बाबा जो छोड़ करके गया थे अपने जो बताय हूँ मार को, हम लोग उनका अनुशरन कर रहे हैं, और हम लोगों को लग दूसरे को सही है, यह सही बात है, सर जैसे कि हम लुद जैनना की पा हो है कि जो महनद करता है, महनद का फल भी उनको अच्छा मीठा मिलता है क्योंकि हम लोग यह भी जानते हैं कि जितने भी लोग अभी प्रिशन कर रहे हैं, वो आने वाले फल के लिए कामना करते है कि इस तरह के अगर हम बीज बोओने से क्या फसल निकलेगी क्या मेनफ करना पड़ता है उनों पहले से इनके टार्गेट होर रहते हैं कि जाते हैं कि अगर हम लोग काम करें कि आने वाले दिन के लिए हमारे साथ हमारे भविश्य भी ब्ले भुज्जल होंगे यह बहुत ही ए चाहते हैं कि हमारे बच्चे आगे बढ़ें और जितने भी उनकी परिशानिया हैं वह दूर करने के कोशिज भी लगे हुए रहते हैं सर एक बात मैं यह करना चाहूंगा जैसे कि हम लोग बहुत सारी जगा पर देख पा रहे हैं कि स्कूल है कॉलेज है सब कुछ है सारे सुभीद्य उनके उपलत कराई जाती है लेकिन जैसे कि देख पा रहे हैं कि कुछ कमिया के कारण वह बच्चे अपनी जो सिक्षा अधूरी छोड़ देती है वह उनको लगता है कि मैं आगे नहीं पढ़ पाऊंगा या फिर वह चाहते क परस्तितियों का सामना करते हुए एक मुकाम हासिल के तो मैं वैसे वीवा साथियों दोस्तों से मैं अनुरोद करूगा निवेदन करूगा कि कभी भी जो है गिबफ मत कीजे कभी भी आप जो है हिम्मत मत हारिए संगर्स करना ही जीवन है संगर्स करना ही जीवन है और संग आर्थिक समस्याएं हैं या फिर जो बहुत सारी ऐसे समस्याएं जो आस्थाई होती हैं, जिनको हम अपने महनत से, अपने स्ट्रगल से संघस करके उनको हरा सकते हैं, तो सबसे बड़ी चीज है कि जीवन में कभी भी हतास नहीं होना है, निरास नहीं होना है, जब भी आप हत अस्पताल जाके देखिए, सरकारी अस्पताल जाके देखिए, वहाँ पर जो लोग है, काफी गरीब लोग वहाँ पर आपको मिलेंगे, जो मरंकब में स्ट्रगल कर रहे हैं, आप उनको देखिए कि किस तरह से जो है वो लोग संघस कर रहे हैं जीने के लिए, आप तो स्वस्त हैं, आपके पास भगवान ने सुस्त दिमाग दिया है, शरीर दिया है, तो आप गरीब कैसे हो सकते हैं, आप संघस किजीए, और आर्थी कर स्थितियां है, वह आस्थाई होती और ऑप संघस करके उन्हें, यह कर से, देखी हम गरीब घर में पैदा हुएं, यह हम हमारे हाथ में नहीं था लेकिन अगर हम गरीब ही मर जाएंगे तो यह हम लोगों के लिए जीवन के लिए दुर्भाग की बात होगा हम गरीब घर में जरूर पैदा हुए लेकिन हम गरीबी में नहीं मरेंगे हम संगर्स करेंगे और अपने जीवन को अपने ही जीवन को नही इस आठ स्क्राइब यहीं सोच हर किसी का बन में होना चाहिए ऐसी खयाल सब held कि a मैं में होना चाहिए कि छिस हलात पर oma कर दोर करके कुछ अच्छी अच्छी परिस्तितियां में हम लोकbay जाना चाहिए और जितने भी कठीनाएं अगर आपके सामने में आती है उस सारी कठीनाओं को आप पार करके आपको मंजील जरूर मिलेगा यह हर किसी के मन में एक होसला रहना चाहिए ऐसा ही इसी बातों पर ध्यान भी देना चाहिए जैसे कि हमारे बाबा करतिक औराजी में बहुत ही ऐसे संगर्श किये हैं उनके पास बहुत सारी ऐसे धन दौलत थी लेकिन उन्होंने भी उनका भी ध्यान नहीं दिया देने के बाद उन्होंने एक मकसद ये कायम किया कि आने वाले दिन में जैसे आदिवासी समाज के लोग विकास और आदिवासी लोग आगे आगे बढ़ रहा है तो मुझे भी आगे बढ़ना चाहिए ऐसा सोच विचार रखना चाहिए हर किसी के मन में ऐसा आना भी चाहिए क्योंकि अगर आप एक कदम आगे बढ़ेंगे तो आपके पीछे में जो भी खड़ा है वो भी इनसान आपके देखकर एक कदम और वह पहार बहुत सरे ऐसे स्टूडेंट है जिसे आप हेल्प कर रहे हैं उनको भी एक अच्छा मार्क मिल रहा है उनको भी ओचाते हैं कि आने वाले दिन में उनका भी भविश्य एक उजल हो जी जी और जैसे कि हम लोग यह भी और जान पा रहे हैं कि जिस तरह कि परिस्तितिय जैसे जहिल रहे हैं जितने भी हमारी स्टूडेंट्स या पिर जितने भी घर के जो लोग हैं वह भी एक चाहते हैं कि आने वाले दिन में भविश्य में वह भी हमारे बच्चा भी कुछ करें इसको लेके सर यह भी मैं एक बात करना चाहूंगा कि जिस तरह का अभी प्रभाव भी पढ़ रहा है इसके अमरे में दो सब्दाब जरू करें देखें यह इंटरनेट जो है आधुनिक समय में वर्दान है लेकिन यह निद्भर करता है हमारे उपर कि हम इसका कैसा इस्तमाल करें जिए मैं यह बताना चाहता हूं कि आज में हम दो साल जो कोविट पुस्तकाल में स्कूल्स कॉलेज बंद हो गयते तो बहु सारे बच्चे जो है इंटरनेट के माध्यम से अपने शिक्षा को जारी रखे तो एक समस्या जो है इंटरनेट का हमारे ग्रामीन चेत्र में भी आया था लेकिन पुस्तकाले में हम लोगों ने जो कंप्यूटर प इन चीजों से लिमिट दूरी बनाके रखे आपको जो मैटेरियल आप इंटरनेट से सर्च कीजिए और मतलब की चीजों को जो है आप कलेक्ट कीजिए तो आप जीवन में जो है आज के डेट में जो गूगल है और इंटरनेट है यह आप हम लोगों के लिए बहुत बड़ सोर्सेज है ज्यान का तो हम लोग अगर इसका सही सद्विपयोग करेंगे तो जीवन में सखल हो सकते हैं वही अगर इसका हम दुरुपयोग करते हैं अगर समय बरबाद करते हैं सोशल मीडिया और यह सिब चीज में तो आज हम युवा हैं 20 साल 25 साल के हैं तो हमारा जो देश के सक्थी हैं आने वाले भावी पीड़ी हैं आप समाज के मजभूत अस्तम बनेंगे कल को तो आप जो है इंटरनेट का दुरूर्पयोग करके समाज को बरवाद होने से बचाई एए आप इसका सतुबयोग करके एक मजभूतומן बनी है जिससे हमारा समाज और देश म और यह सिर्फ शंभव हो चुका है, यह सिर्फ इंटरनेट की वज़े से, तो अगर हम इसका सही उपयोग करते हैं, तो निश्चित रूप से हम, जो है, जो है, बिना, आज बहुत सारे लोग पहले जब इंटरनेट नहीं था, तो बहुत सारे बच्चों, बच्चे जो है, प कॉंपटिशन के क्लासेज्ट इस्कूल के क्लासेज वगेरा सारा जो है यूटूप में उपलब्द है अब हम लोगों को बाहर जाने की जरूरत नहीं है और यह सबसे ज्यादा वर्दान सीध हुआ है गरामी गरीब जरूरतमन्द मेधावी बच्चों के लिए जिनके पास य में और अपने घरों में बैटकर के जुए है इंटरनेट के माद्यां से आज भी बहूBeek बहुत अच्छी अच्छी बाते करें कि और बाबा करती कुराओं से उन बहुत शाही बाते में लोग कगता है रहा है बहुत ही आदिवासी को दिखा जा रहे हैं बहुत पुछी तरह से आप ही अच्छी तरह से आप भी काम करें और आज का इस प्रोग्राम में दर Also मैं आपने अपनी जितनी भी किंते बातें रखी इसके लिए मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा आपको और एक ची मैं बोलना चाह रहा था हलो जी जी सर बताई बताई इसमें सिर्फ आदिवासी बच्चे ही नहीं पड़ते हैं जितने भी आसपास के लोग हैं सिक्षा कि कुछ जाती नहीं होची है है जो बिलकुल सरकारी नवरी में परुट बहुत-धन्यवाद यह बहुत-देन्यवास जी हमारे पास, तइंक की बहुत ही कमी है और हम लोग जो प्रोग्राम अभी चल रहा है वो भी समाप्त होने को चला है और अपने जितने भी विचार आपने बताई हमारे दर्सक तक उनके विचार पहुंच की पिर रहे हैं और बहुत-बहुत धन्यवाद आज की इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए सर जहाल कप असके अन्हा बढ़ कोई स्वेयोंत तक चाहां आपने जाहता हमारे जाम आपने और चाह्म याद विकास पिर इस प्रुंद इसरी गीटास घु़ां तर अजितने आपने अई या को जी या दो अविक आ थे जिए और गाद्वतना है जहां तर अटी में रपने लिए प्ष झाल झाल